नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम दोनों का रिश्ता क्या है भाई, हम लोग कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए एग्जाम सीरीज के नाते जुड़े हुए हैं। अब ये एग्जाम सीरीज Abhipsa के एप्लीकेशन में एग्जाम सीरीज जो है मिशन 2023 के नाम से अवेलेबल है और जहां हम आपको कक्षा 12वीं में सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी करा रहे हैं। इसके साथ साथ कक्षा 10वीं बोर्ड के लिए भी हमारी कक्षाएं आपको उपलब्ध हैं। अगर आप एप्लीकेशन में आते हैं तो आपको एडिशनल फीचर्स मिलेंगे, जहां माइंड मैप है, शॉर्ट नोट्स है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और भी बहुत कुछ है। तो जल्दी से जल्दी ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कीजिए जो कि, अ, प्ले स्टोर में अवेलेबल है। और इसके अलावा यदि आप यूट्यूब में ये वीडियोस देख रहे हैं तो बिल्कुल चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इससे हमें होती है खुशी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम बात करेंगे कि भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ, इस सब्जेक्ट पर हम लोगों ने बहुत सारी बातें की हैं। हम लोगों ने, आप जैसे देख सकते हैं कि भूचुंबकीय तत्व और उसका बहुत गहराई से हम लोगों ने विश्लेषण किया हुआ है। और और अब हम क्या बात करने वाले हैं इस विषय पर, चलिए आइए चर्चा करते हैं। हम लोगों ने देखा था कि बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जिन्हें हम चुंबकीय क्षेत्र में लेके आए। जैसे कि हम लोगों ने एक लकड़ी का टुकड़ा ले लिया, एक एल्यूमिनियम का टुकड़ा ले लिया, एक तांबे का टुकड़ा ले लिया। उसके बाद में हम लोगों ने लोहा का, लोहा को ट्राई किया, हम लोगों ने टिन ट्राई किया, हम लोगों ने कांच और कांच में, आ, पानी भर के पानी को भी ट्राई किया। इस तरीके से हम अलग-अलग पदार्थों को चुंबकीय क्षेत्र में लाकर रख कर देखने लग गए कि इन पर चुंबकीय क्षेत्र का क्या प्रभाव पड़ता है या ये चुंबकीय क्षेत्र को क्या प्रतिक्रिया देते हैं। ऐसे स्थिति में हमारे जो अवलोकन थे उस बारे में हम जो है चर्चा कर सकते हैं। पहला क्या है कि उसके अंदर कोई सा भी पदार्थ है, यदि हम उसे चुंबकीय क्षेत्र में लाएंगे तो क्या उसके अंदर कोई चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, क्या उसके अंदर हम चुंबकीय फ्लक्स देख पाते हैं? पहला सवाल, इसका उत्तर है बिल्कुल उसके अंदर हमको फ्लक्स नजर आएगा। हर एक पदार्थ के पास में अपनी एक क्षमता होती है जो बाह्य चुंबकीय बल रेखाओं को अपने अंदर से होकर जाने देती है। इस गुण को हम चुंबकीय पारगम्यता कहते हैं। Mu zero by four pi ये असल में पारगम्यता के साथ ही जुड़ा हुआ नियतांक है। <coughs> किसी भी पदार्थ के अंदर चुंबकीय बल रेखाएं कितनी संख्या में पाई जाएंगी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की तुलना में, ये दो बातों पर निर्भर करता है। पहला है कि बाह्य क्षेत्र जो है वो कितना स्ट्रांग है। तो यदि बाह्य क्षेत्र बहुत स्ट्रांग है, यानी कि बहुत ही तीव्र है बाह्य क्षेत्र, तो उसके कारण जो है हमारे किसी भी पदार्थ के अंदर चुंबकीय बल रेखाएं दिखाई देंगी जो उसकी पारगम्यता के ऊपर भी निर्भर करता है। तो ये हमारा पहला कारण हो गया। इसके अलावा यदि वो पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में आने पर उसमें कोई उद्दीपन होता है, यानी कि उसमें कोई प्रेरण होता है, तो प्रेरण के कारण वहां पर भी एक चुंबकीय क्षेत्र बन जाएगा जो कि उसी दिशा में या विपरीत दिशा में हो, और इसके कारण भी उसके अंदर चुंबकीय फ्लक्स नजर आएगा। तो ये दोनों कारण हम लोगों ने पहले भी देखे थे, और फिर हम लोगों ने देखा था कि एक पदार्थ हमारे पास में ऐसा भी हो सकता है जिसके अंदर चुंबकीय बल रेखाएं जो है ज़्यादा मात्रा में दिखाई देने लग जाएं। मतलब ये होता है कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से अधिक यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स का घनत्व हमें दिखाई देगा। ऐसे कुछ पदार्थ होते हैं। दूसरे कुछ ऐसे पदार्थ होंगे जिसके अंदर जो है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व जो है बाहर की तुलना में कम नजर आएगा। मतलब यदि इसके पास से गुजरती हुई चुंबकीय बल रेखा है तो इस पदार्थ के अंदर की ओर जाने की बजाय चुंबकीय बल रेखा इसके ऊपर से निकल जाएगी। ये दूसरे प्रकार के पदार्थ हैं, और इसी गुण के कारण, इसी गुणधर्म के कारण हम लोगों ने पदार्थों को चुंबकीय, चुंबकीय पदार्थों के हिसाब से जो है अलग-अलग कैटेगरीज में अलग-अलग तरीकों से जो है इसका वर्गीकरण किया हुआ है। और इस वर्गीकरण के लिए जो मूल आधार हैं वो क्या हैं, आइए हम यही देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किसी भी पदार्थ के जो चुंबकीय गुण हैं उसकी व्याख्या करने के लिए हमारे पास में कुछ महत्वपूर्ण पद हैं, जैसे कि पृथ्वी और पृथ्वी के अलग-अलग स्थितियों पर जब हम चुंबकीय क्षेत्र की तुलना करते हैं तो हम क्षैतिज घटक, उसके ऊर्ध्वाधर घटक और उसके बाद में नति कोण, नमन कोण, बहुत सारी चीज़ों को लेकर के हम किसी भी स्थान की, किसी भी लोकेशन की व्याख्या कर पा रहे होते हैं। उसी प्रकार से हम पदार्थों की व्याख्या करने के लिए इन सब का उपयोग करेंगे। वो क्या-क्या हैं? ये है परिणामी तीव्रता है, चुंबकन तीव्रता है, चुंबकीय तीव्रता है, और ये सारे के सारे डेफिनेशंस आपसे पूछे जाते हैं यदि आप परीक्षा में बैठ रहे हैं, इसलिए इन सब के बारे में जानना जरूरी है। आइए एक एक करके जानेंगे। सबसे पहले देखिए कि चुंबकीय फ्लक्स घनत्व क्या होता है या चुंबकीय प्रेरण क्या होता है। भाई देखिए, जैसे ही हम जो है किसी भी पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में लाते हैं तो उस, उस पदार्थ के अंदर जो है क्योंकि बहुत सारे आवेश उपलब्ध हैं तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में आने आते ही उसमें एक विशेष प्रकार के बल का अनुभव होने लगता है। इसी बल के अनुभव से जो है हमको चुंबकीय क्षेत्र को में प्रेरण को जो है समझाते बनता है। क्या बोल रहा है? <coughs> चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत एकांक आवेश को एकांक वेग से गति कराने पर जो बल लगता है उसे चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। मतलब एकांक आवेश मतलब एक इलेक्ट्रॉन ले लो और ये एकांक आवेश हो गया, इसको एक मीटर प्रति सेकंड की जो है गति दे दो तो ये एकांक वेग हो गया। और ऐसी स्थिति में बल जो लगेगा वो क्या लगेगा, F is equal to Q V B sine theta, और यहाँ से जो है आपको बल का मान पता चल गया। तो यदि जो है हम एकांक आवेश लेकर उसे एकांक गति करा दें तो फिर जो है जिस बल का अनुभव होगा उसे हम जो है क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे चुंबकीय प्रेरण। ये प्रेरण के कारण जो है किसी भी पदार्थ के अंदर जो चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होता है उसे ही हम चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कह सकते हैं या चुंबकीय प्रेरण कह सकते हैं। चुंबकीय प्रेरण के बारे में जानने के बाद में अब हमारी बात आती है चुंबकन तीव्रता के बारे में। परिणामी तीव्रता क्या होती है भाई? चुंबकीय प्रेरण के कारण जो है किसी भी पदार्थ के अंदर जो है कुछ बल लगा। अब आप ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा कि भाई हम लोगों ने एक पदार्थ लिया, ये पदार्थ कुछ ऐसा है कि यहाँ पर जो है जैसे ही हम बाह्य चुंबकीय क्षेत्र लाते हैं तो इस बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के कारण इसमें भी जो है चुंबकीय ध्रुव उत्पन्न हो जाता है। अब यहाँ पर जो है इस तरीके से चुंबकीय ध्रुव उत्पन्न हो गया, ठीक है। अब आप क्या देख रहे हैं कि हमेशा चुंबकीय बल रेखाएं जो है वो उत्तर से दक्षिण की ओर जाती हैं, तो यहाँ पर जो है बल रेखाएं इस तरीके से जा रही हैं। मान लेते हैं कि ये जो है इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा कि बल रेखाएं बाहर और अंदर विपरीत दिशाओं में हैं और इसलिए इसके अंदर चुंबकीय बल रेखाओं का जो है या चुंबकीय फ्लक्स का घनत्व कम हो जाता है। इसके विपरीत हम अगर कोई दूसरे पदार्थ की कल्पना करें जहां पर जो है चुंबकीय प्रेरण विपरीत दिशा में, मतलब चुंबकीय प्रेरण इसी प्रकार से हो रहा है, ऐसी स्थिति में आप क्या देखेंगे कि यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएं बाहर से अंदर तो आ रही हैं और अंदर में भी जो है इसी प्रकार की चुंबकीय बल रेखाएं बन गई। तो अब आपको इसके अंदर ज़्यादा घनत्व में चुंबकीय फ्लक्स नजर आएगा। इस प्रकार से अगर हम जो है देखना चाहें तो कुल मिला के चुंबकीय बल मतलब चुंबकीय बल रेखाएं या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वो दो बातों पर निर्भर करती है। पहला कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र कैसा है और उसके साथ साथ इस बात पर भी कि उस पदार्थ का की अपनी चुंबकीय प्रवृत्ति कैसी है। तो इन दोनों को जोड़ देने से हमें कुल मिला के किसी भी पदार्थ के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता नजर आती है और हम इसी को परिणामी तीव्रता कहते हैं। मतलब ये परिणामी तीव्रता जो है बाह्य और आंतरिक दोनों कारकों पर निर्भर करती है, ठीक है। अब जो है आगे हम पढ़ेंगे कि चुंबकन तीव्रता क्या होती है। तो चुंबकन तीव्रता के बारे में जो है हम ये बोलते हैं कि किसी भी पदार्थ को यदि हम एक चुंबकीय क्षेत्र में रख दें तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव में उसके अंदर जो है जितना प्रेरण हो पाता है उसे हम उसकी चुंबकन तीव्रता कहते हैं। जैसे मैं आपको उत्तर मतलब उदाहरण दे दूं, आपके पास में एक लोहे की कील है और उस लोहे की कील को आप जैसे ही चुंबक के पास में लाते हैं वो तुरंत जो है चुंबकित होकर उससे चिपक जाता है। लेकिन उसी को अगर आप एक सिक्के के साथ में ये प्रयोग दोहराने का प्रयास करें तो क्योंकि सिक्का जो है स्टील से बना हुआ है, वो ज़्यादा ठोस धातु है, इसलिए वहां पर चुंबक का प्रभाव थोड़ा कम दिखता है। ऐसी स्थिति में आपको चुंबकन तीव्रता कच्चे लोहे में अधिक और स्टील में थोड़ी कम नजर आएगी। या आप अगर तांबे और एल्यूमिनियम के सिक्के को लेकर उस इस प्रयोग को दोहराएं तो वहां पर चुंबकन तीव्रता और भी कम होती है। इसे अब हम लोगों ने चुंबकन तीव्रता के बारे में जान लिया। प्रति एकांक आयतन प्रेरित चुंबकत्व को जो है हम उस पदार्थ की चुंबकन तीव्रता कह सकते हैं। आपके पास में सारे सूत्र उपलब्ध हैं। अब आगे बात करेंगे चुंबकीय तीव्रता क्या होती है। चुंबकीय तीव्रता ये होती है कि एक पदार्थ जो है वो अधिकतम किसी सीमा तक जाकर चुंबक चुंबकशील हो सकता है, उसके बाद में उसमें और चुंबकशीलता जो है उत्पन्न नहीं की जा सकती। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि मान लिया जाए आपके पास में एक दूध वाला आता है, तो वो दूध वाला जो है हर दिन जब घर से जो है दूध बांटने निकलता है तो वो अपने बंधे हुए ग्राहकों के अलावा पाँच से सात लीटर एक्स्ट्रा दूध लेकर चलता है। अब ऐसी स्थिति में होता क्या है कि उस दूध वाले से जब आप जो है दूध खरीद, एक्स्ट्रा दूध की मांग करते हैं तो आपको एक लीटर एक्स्ट्रा दूध दे देगा, दो लीटर एक्स्ट्रा दूध दे देगा। वो जितना सात लीटर मैक्सिमम दूध लेके आया है उतना दूध वो आपको एक्स्ट्रा दे सकता है अगर आज आपके घर में कोई फंक्शन हो तो। लेकिन आप उससे दस लीटर एक्स्ट्रा दूध मांगोगे तो वो आपको नहीं दे पाएगा क्योंकि उसके बंधे हुए ग्राहक हैं। तो इसका मतलब ये है कि किसी पदार्थ के साथ में भी यही जो है घटना हो सकती है कि आप उसे कितने भी चुंबकीय क्षेत्र में रख दें, लेकिन वो कितना ज़्यादा खुद चुंबक चुंबकित हो जाएगा उसकी एक सीमा है, और उसी को जो है हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक इंटेंसिटी। और इसे किस किससे निर्भर करते हैं, ये बी ओ का मान होता है म्यू नॉट एन आई। यहाँ पे म्यू नॉट क्या है भाई, हम लोगों ने mu naught by four pi ये जो है चुंबक, इसकी चुंबकीय की परमेयता, पारगम्यता, चुंबकीय पारगम्यता का नियतांक है म्यू नॉट। एन जो है कुल मिला के चक्करों की संख्या है और आई जो है प्रवाहित धारा है। यहाँ पर हम म्यू नॉट एन आई किसको प्रदर्शित कर रहे हैं, ये किसी आ, किसी धारावाही चालक के लूप के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में जो है हम जो है चुंबकीय तीव्रता के बारे में जो है समझ गए। अब आगे जो है हम इसको इसको किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, H बराबर H बराबर एन आई के रूप में इसको प्रदर्शित करते हैं। आगे हम बढ़ेंगे।
यहाँ देखिए ये जो एन आई है ये ही एच है और इसे एच वेक्टर द्वारा जो है प्रदर्शित किया जाता है। अब आप चुंबकीय प्रवृत्ति के बारे में बात करेंगे तो चुंबकीय प्रवृत्ति को हम जो है काई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये एक्स जैसा दिखने वाला ग्रीक सिंबल है जिसे हम काई बोलते हैं, और काई बराबर क्या होता है, आई बटा एच। अच्छा, ये आई कहाँ गया? ये आई के बारे में हम लोगों ने कब बात करी थी? आई के बारे में हम लोगों ने यहाँ बात करी थी। प्रति एकांक आयतन में प्रेरित चुंबकशीलता को जो है हम आई से प्रदर्शित करते हैं। तो ये आई जो है मैग्नेटिक इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन है। आप कितना ज़्यादा किसी पदार्थ को चुंबक की मतलब कितना ज़्यादा किसी पदार्थ को चुंबकित कर सकते हैं, ये आई उसको बताता है। और एच जो है ये बताता है कि उसकी जो है अधिकतम सीमा क्या है। तो इन दोनों का जो है जब हम अनुपात निकालते हैं तो अब हमको क्या दिखाई देता है, चुंबकीय प्रवृत्ति के बारे में पता चलता है। अब जब आप जो है इसके बारे में जो है जानने लग जाएंगे तब आप अलग-अलग पदार्थों को इस संख्या द्वारा पहचानने का प्रयत्न कर पाएंगे और पहचानने में सक्षम भी रहेंगे। अगर आपको जो है काई ज़्यादा नज़र आता है इसका क्या मतलब होता है, और अगर आपको काई कम नज़र आता है तो इसका क्या मतलब होता है। मात्रक के बारे में अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आई और एच दोनों के जो है मात्रक एक जैसे होते हैं और इसलिए जो है ये एक विमाहीन राशि है। ठीक है, अब निरपेक्ष चुंबकशीलता क्या होती है? निरपेक्ष चुंबकशीलता का मतलब होता है कि कोई भी पदार्थ जो है वो <coughs> बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर जो है स्वयं कितना ज़्यादा चुंबकित हो सकता है, यह निरपेक्ष चुंबकशीलता है। तो फिर आपेक्षित चुंबकशीलता क्या होगी? यदि हम किसी दूसरे पदार्थ की तुलना में जो है उसमें चुंबकत्व के उत्पन्न होने की घटना को ध्यान देंगे तो वो अपेक्षित हो जाएगी। निरपेक्ष चुंबकशीलता के लिए हमारे पास में अनुपातिक नियतांक म्यू बराबर बी बटा एच होता है। ठीक है, और एच का मान हम लोगों ने क्या देखा था? एच का मान हम लोगों ने देखा था एन आई। तो इस तरीके से हमारे पास में एक सूत्र आ जाता है बी बराबर म्यू एच और ये हो जाता है म्यू एन आई। तो ये जो है हम अगर ध्यान रखेंगे तो हमें निरपेक्ष चुंबकशीलता के बारे में पता चल जाता है। ठीक है, अब भाई यहाँ पर जो है बी जो है क्या होता है, ये जो है टेस्ला में जो है नापा जाता है। बी जो है क्या है, वो टेस्ला में नापा जाता है। तो निरपेक्ष चुंबकशीलता जो है टेस्ला प्रति टेस्ला मीटर प्रति एम्पियर जो है इसकी मात्रक हो गई, इसके बारे में भी जान लीजिए। अब आपेक्षित चुंबकशीलता क्या होती है? आपेक्षित चुंबकशीलता के लिए जो है हम क्या बोलेंगे कि किसी पदार्थ की निरपेक्ष चुंबकशीलता को और निर्वात की चुंबकशीलता म्यू नॉट को जब हम कंपेयर करते हैं, म्यू नॉट से जो है जब आप जो है म्यू को कंपेयर करते हैं तो इन दोनों का जो है जो अनुपात निकलेगा उसे हम उसकी आपेक्षित चुंबकशीलता कह सकते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ? आप कल्पना कीजिए कि आपके पास में एक डब्बा है जिसमें अंदर कुछ भी नहीं है, मतलब आपने गैसें भी बाहर निकाल ली हैं, वहां निर्वात है।
अब जब आप चुंबकीय क्षेत्र में उसे रखेंगे तो उसके अंदर चुंबक, चुंबकीय बल रेखाओं का जो घनत्व होगा उससे हमको उसके निरपेक्ष चुंबकशीलता के बारे में पता चलेगा, और ये जो है निर्वात के लिए म्यू नॉट के नाम से जाना जाता है। अब उसी पदार्थ में यदि हम लोगों ने कोई गैस भर दी या पानी भर दिया या केरोसिन डाल दिया, और अब हम चुंबकीय पदार्थों का जो है चुंबकीय बल रेखाओं की वहां पे घनत्व को निकालने का प्रयत्न करेंगे, तब हमें आपेक्षित चुंबकशीलता के बारे में पता चल जाएगा। और आपेक्षित चुंबकशीलता एम आर जो है वो उस पदार्थ की चुंबकशीलता और निर्वात की चुंबकशीलता के बीच का जो अनुपात है, ये बात हम लोगों ने देख ली। और यहाँ से जो है हम देखते हैं ये हो जाता है वन प्लस काई, यहाँ पर जो है म्यू नॉट गुणा आई प्लस एच। ये सूत्र जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी सूत्र की सहायता से जो है आप देख पाएंगे कि आगे जो है हम अलग-अलग पदार्थों को किस प्रकार से व्यवस्थित करते हैं। तो हम लोगों ने चुंबकीय पारगम्यता एवं चुंबकीय प्रवृत्ति के मध्य जो संबंध देखा था, ये आप लोगों को याद होना चाहिए। ये कुल मिला के उत्पन्न चुंबकशीलता जो है उसके बाह्य चुंबकशीलता और उसकी आंतरिक चुंबकीय शीलता के गुणों के बराबर होता है। और यहाँ से जो है हम क्या कर सकते हैं भाई, यहाँ बी नॉट का मान हो जाएगा म्यू नॉट एच और बी एम का मान हो जाएगा म्यू नॉट आई, और इस तरीके से जो है जब हम सूत्र लगाएंगे तो यह हो जाएगा म्यू नॉट और यहाँ एच धन आई। ये सूत्र जो है हमारे लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोगों ने देख ली और अब जो है आगे हम परमाणविक व्याख्या करेंगे। हम देखेंगे कि अलग-अलग पदार्थ चुंबक के साथ में अलग-अलग ढंग के प्रतिक्रिया देते हैं या अलग-अलग भांति व्यवहार करते हैं, उसका कारण क्या है। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।